इस वीडियो में हम पाइफन प्रोग्राइम करेंगे जिसमें हम एक डिक्ष्टरी को क्लिएट करेंगे और डिक्ष्टरी में क्या डेटा डालेंगे आपने डिक्ष्टरी को बन घ् Hmmm क्या बन गया एक empty dictionary बन गया है मतलब खाली dictionary बन गया अब इसके अंदर हम key value pairs डालेंगे अब next command क्या है आपने input function का use करके prompt दिया how many employees मतलब कितने employees का data आपको चाहिए और हमने इसको enclosed क्या int function से right because input function क्या करता है input लेते है string form में okay तो उस string value को हमने इंटीजर में convert करने के लिए इन function का यूज किया राइट जो भी डालोगे वह कहां चले जाएगी वह अन वेरियेबल में जाके श्टोर जाएगी जैसे आपने यहां पर लूप लिए फोर ए इन रेंज एन जो भी नंबर है आपका 345 जितने अभी है उतनी बार क्या होगा आपका लूप चलेगा फाइंड ओके नाओ अभी 3 है अब हमने यहां पर 3 लिया है तो कितने टाइम्स चलेगा 3 टाइम्स चलेगा जब ही first time चलेगा तो क्या होगा सबसे पहले हमने क्या दिया यहां पे अंदर जाएगा फरस्ट टाइम एटरेट करेगा employee name एक variable दिया और उस variable में हमने input करा दिया enter employee name find input function की help से enter employee name तो सबसे पहले आपका आगया enter employee name रोहन आपने यहाँ पे किया तो यह कहाँ पे जाके store हो जाएगा EMP name में right फिस second आपने variable या employee salary और वो input करा दिया enter employee salary input function की help से और यहाँ पर हमने in function का use किया जिससे salary किसमें convert हो जाए इंटीजर में convert हो जाए नेम तो by default string है तो string ही रहेगा उसको conversion की जुरत नहीं है लेकिन यहाँ पे salary किया string to integer convert करने के लिए हमने in function का भी यूज किया है fine तो यहाँ पर आपने एंटर employee salary किया तो आपका यहाँ पर 60,000 आपने दे गया next आपने क्या किया डी डी is the dictionary name employee name अब employee name क्या बन गया key equal to employee salary तो employee salary क्या बन गया value ओके तो डिक्षणी का आपका first key value आपको मिल गया employee name क्या है यहाँ पर रोहन और employee salary क्या है 60,000 तो first key value पर आपको मिल गया right अब यह loop क्या चलेगा second time चलेगा क्योंकि हमने three दिया है तो one time है चल चुका है second time चलेगा second time फिर भई होगा यह आप से पूछेगा enter employee name okay you have given sneha enter employee salary तो आपने दे दे 70,000 ओके अब आपने नीचे command दिया तो आप यहाँ पर दे सकते हो key value then again key and value fine फिर यह क्या करेगा फिर थर्ड टाइम चलेगा okay तीसरी बर चलेगा और यह फिर से आप से पुछेगा enter employee name आपने दिए साउरब and employee salary 65,000 तो यहाँ पर देखो यह फिर से आपने क्या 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 ची बन गया आया और 3 times क्या हुआ की value pair को enter करा दिया दिक्ष्णी के अंदर जो empty दिख्ष्णी थी अब वो क्या होगे यह फिल होगी है तो अब आपने क्या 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 प्रिंट क्रेटे डिश्नी को प्रिंट करा दिया प्रिंट तो नाउ यू कन सी यहां पर आ गया है डी ठीक है आपक एंप्लाई नेम को एंटर करो उसकी सैलरी को डिस्प्ले करने के लिए फाइं अब देखो आपने next command क्या दिया डी एंड वेर वेर क्या आपका वेरियेबल अब यहां पर जो वेरियेबल है वो कैसे एक्ट करेगा as a key act करेगा एंप्लाई ठीक है यह एक्ट करेगा तो यहा आप का प्रम्ट आ गया उसके बार आपने इहां पर लिखा थिके ओके तो यह क्या हुआ, 70,000 उसकी सेल्री आगे, 70,000 के आगे, उसकी सेल्री आगे, तो this way, with the help of employee name, you can access its salary, with the help of key, you can access the value, तो यहां पर, I think you know that, हमने यह पहले भी क्या हुआ है, यह कैसे आप access कर सकते हो value को, dictionary name, square bracket, key, ओके, now children, we will meet in our next video, with our next topic,